सब्सक्राइब करें Hindustan News24 और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
22 अगस्त से शुरू हो रही टेस्ट चैंपियनशिप से पहले आज भारतीय टीम अजिंक्य रहाणे की कप्तानी में West Indies cricket board 11 team के खिलाफ अभ्यास मैच खेलेगी। दरअसल वनडे सीरीज के आखिरी मैच के दौरान विराट कोहली के अंगूठे में चोट लग गई थी। यही वजह है कि विराट इस मैच में नहीं खेलेंगे। दिलचस्प बात यह है कि इस मैच में स्टार सलामी बल्लेबाज Rohit Sharma और युवा विकेटकीपर बल्लेबाज Rishabh Pant पारी की शुरुआत करेंगे। गौरतलब है कि बेशक Rishabh Pant का हालिया फॉर्म टी ट्वेंटी और वनडे में कुछ खास नहीं रहा, लेकिन Test Cricket में Rishabh Pant ने ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड में तहलका मचा दिया था। वहीं Rohit Sharma की एक बार फिर टेस्ट टीम में वापसी हो गई है। वनडे और टी ट्वेंटी में कई बड़े विश्व रिकॉर्ड बनाने वाले Rohit Sharma अभी तक Test Cricket में अपनी क्षमता के अनुरूप प्रदर्शन करने में नाकाम रहे हैं। लेकिन कयास लगाए जा रहे हैं कि आज Rohit Sharma और Rishabh Pant Test Cricket में अपनी तूफानी बल्लेबाजी का जलवा बिखेर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप भी Rohit Sharma और Rishabh Pant के फैन हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हालांकि Test Cricket के विशेषज्ञ सलामी बल्लेबाज लोकेश राहुल और मयंक अग्रवाल के अलावा हनुमा विहारी भी टीम में मौजूद हैं, लेकिन एक्सपेरिमेंट के तौर पर team management hitman Rohit Sharma और Rishabh Pant से पारी की शुरुआत कराने का मन बना चुका है। इसकी एक वजह यह भी है कि Test Cricket की घटती लोकप्रियता की वजह से इस फॉर्मेट को आक्रामक बनाया जा रहा है। टेस्ट चैंपियनशिप, जिसे Test Cricket का वर्ल्ड कप भी कहा जा सकता है, इसका फाइनल 2021 में लॉर्ड्स के मैदान पर खेला जाएगा। जाहिर सी बात है कि अगर टी ट्वेंटी और वनडे मैच की तरह Test Cricket का वर्ल्ड कप एक बार में कराया जाए तो शायद एक साल का समय भी कम पड़ जाएगा। यही वजह है कि आईसीसी ने टेस्ट चैंपियनशिप को टुकड़ों में कराने का फैसला लिया है। बात करें भारतीय टीम की तो Rohit Sharma, लोकेश राहुल, Rishabh Pant, अजिंक्य रहाणे, चेतेश्वर पुजारा, मयंक अग्रवाल के कंधों पर बल्लेबाजी की जिम्मेदारी रहेगी। तेज गेंदबाजी आक्रमण की बात करें तो जसप्रीत बुमराह, ईशांत शर्मा और मोहम्मद शमी तेज गेंदबाजी की बागडोर संभालेंगे। स्पिन गेंदबाजी की बात करें तो रविचंद्रन अश्विन, रविंद्र जडेजा को प्लेइंग 11 में मौका मिल सकता।